Hello friends, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे। इस बारिश के मौसम में चाय के साथ कुछ चटपटा सा कुरकुरा सा खाने को मिल जाए तो मज़ा आ जाएगा, लगता है ना ऐसा? हाँ, ऐसे ही चटपटा सा कुरकुरा सा chivda का recipe बनाना बताऊंगी, वो भी बिना तले बिना फ्राई किए। चलिए चलते हैं recipe बनाने की तरफ। अगर मेरा चैनल पहली बार देख रहे हैं तो please hit the bell button and subscribe the channel. पहले मैंने एक कढ़ाई लिया है, उसमें डालेंगे तीन बड़े चम्मच जितना तेल। तेल गर्म हो गया है, उसमें डालेंगे एक चम्मच सरसों, एक चम्मच जीरा। ये दोनों चटपटाते ही उसमें डालेंगे कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ता को हमने अच्छे से वॉश करके कपड़े से उसे पोंछ के लेना है, नहीं तो तेल हमारे ऊपर चिटक सकती है। अब डालेंगे लहसुन, दस पंद्रह लहसुन का कली डालेंगे, ये बहुत टेस्टी लगता है खाने में। अब डालेंगे दो लाल मिर्ची को तोड़ के डाला है, मूंगफली एक कप मूंगफली डाल रही हूँ, इसे भी अच्छे से तेल में फ्राई करेंगे। अगर तेल में फ्राई करके खाना पसंद नहीं है तो इसमें धीमी आंच पर कढ़ाई पे बिना तेल के अच्छे से सारे चीज़ों को भून के फिर हम इसमें chivda मिला के खा सकते हैं। वो बिना तेल के बनाने के लिए वैसे बना सकते हैं, लेकिन हम थोड़ा सा तेल डाल के बनाएंगे तो वैसे बनाएंगे। अब डालेंगे काजू। काजू अच्छे से फ्राई करेंगे। गैस को मीडियम आंच पर रख के ही इसे भुनेंगे, नहीं तो ये जल सकती है। अब डालेंगे फूटना, मतलब फ्राइड चना होता है ना, वो डालेंगे। वो डाल के अच्छे से फ्राई करेंगे। ये अगर जल जाए तो थोड़ा कड़वा होता है खाने में, टेस्ट अच्छा नहीं आता है, इसलिए धीमी आंच पर इसे भूनेंगे। अब डालेंगे नारियल। नारियल को मैंने पतला पतला काट के डाला है, ये जल्दी तेल में फ्राई हो जाता है। ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है, ये ज़रूर डालिएगा। ये लाल होने तक हमें अच्छे से फ्राई करना है। हम धीमी आंच पर इसे फ्राई कर रहे हैं तो एक मिनट लग सकता है। एक मिनट तक के लिए अच्छे से बुनाई करेंगे। एक मिनट हो गया है, अब ये लाल होने लगा है। अब इतना काफ़ी है। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। मैंने यहाँ कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर लिया है, आप कोई भी ले सकते हैं, नहीं तो हरा मिर्ची भी काट के डाल सकते हैं। अब डालेंगे नमक। मैंने आधा चम्मच जितना नमक डाला है, आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। अब डालेंगे इसमें थोड़ा सा ब्राउन शुगर। मैंने ब्राउन शुगर लिया है, कोई भी चीनी ले सकते हैं, सफ़ेद चीनी भी डाल सकते हैं। थोड़ा अगर ज़्यादा तीखा हो तो उसे बैलेंस करने के लिए मैंने चीनी डाला है। यहाँ मैंने एक पिंच जितना हींग डाला है। अगर आपको हींग पसंद नहीं है तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब इसमें मिलाएंगे chivda. देखिए ये chivda पहले से बुना हुआ है, इसे हमने तेल में तलने की भी ज़रूरत नहीं है, इसे हम दोबारा कढ़ाई में बुनाई करने की भी ज़रूरत नहीं है।
मुरमुरा मिलता है ना, पहले से ही फ्राई किया हुआ क्रिस्पी सा, वैसे ही एक chivda भी मिलता है, पहले से ही इसे फ्राई किया रहता है। इसे हम दोबारा तलने की, फ्राई करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ये इसको अगर हमने ला के घर में रख दिया तो बहुत आसानी से झटपट इसे बना सकते हैं। अगर मेहमान कोई घर पे आए तो एक एक तरफ चाय रख देंगे, एक तरफ फटाफट एक मिनट में chivda तैयार करके उन्हें चाय के साथ सर्व कर सकते हैं। हमें भी आसानी होगी, मेहमान भी खुश हो जाएंगे। ये हो गया है, इसे एक बाउल में निकालेंगे। निकाल कर इसके ऊपर और थोड़ा सा काजू और कड़ी पत्ते से इसे गार्निश करेंगे। ये फ्राई किया हुआ कड़ी पत्ते इसके ऊपर डालने से वो बहुत अच्छा लगता है। इसे डाल के गार्निश करके सर्व करेंगे। लीजिए, तैयार हो गया है। झटपट आसानी से एक मिनटों में बन के तैयार हो गया है। अगर ये Recipe आपको पसंद आया तो पसंद आए ना आए कुछ भी हो, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको कैसे लगा। अगर आपको ये Recipe अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। प्लीज़ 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 मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं और अच्छे अच्छे Recipe आपके सामने ला सकूँ। Thank you. फिर मिलेंगे अगले Recipe के साथ, तब तक के लिए स्टे फिट स्टे हेल्दी। धन्यवाद।